हेलो डियर लर्नर, मैं स्वरा पंडित आप लोगों को मेरे channel time to travel with bioscience में स्वागत करती हूँ। आज का जो हमारा फाइला रहेगा वो रहेगा एक न्यू फाइला है जिसे कहते हैं Phylum Annelida. एनिलिड्स के बारे में हम पढ़ेंगे। एनिलिड्स में जो एनिमल्स होते हैं जैसे अर्थवर्म हो गया, अर्थवर्म आप लोगों ने काफ़ी बार देखा होगा, ये फर्टिलाइज, मिट्टी को फर्टिलाइज करने में बहुत काम हो गया, काम करता है। इसके बाद लीच हो गया, लीच जो जोक होती है हम लोगों की साइड बोलते हैं, ये ब्लड सक करती है अगर किसी एनिमल्स में चिपक जाए तो। रिथ्रा हो गया, इसके बाद पॉलीकिट्स हो गया, लंगवॉर्म हो गया, इसके बाद सेवेलिडी हो गया। इन सब के बारे में हम लोग इसके करेक्टरिस्टिक के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले जो किंगडम एनिमलिया का चैप्टर फोर का हम लोग क्लास इलेवेंथ NCERT पढ़ रहे हैं, उसमें हम लोगों ने कल एस्केलमेंथिस के बारे में कवर किया था, पूरा उसका MCQ part, introductory part, characteristic part सब कुछ कवर करने के बाद आज का जो हमारा फाइलम रहेगा वो एनिलिड्स के बारे में रहेगा। एनिलिड्स के बारे में जाने, उसका इंट्रोडक्शन आज कवर करें और कैरेक्टरिस्टिक पार्ट। कल हम लोग क्लासिफिकेशन और एग्जाम्पल करेंगे, इसके बाद फिर एमसीक्यू पार्ट। ओके, तो सबसे पहले इंट्रोडक्टिव पार्ट देख लेते हैं। इंट्रोडक्टिव पार्ट में सबसे पहले इस ये लैटिन वर्ड से लिया गया है, ओके, ग्रीक से नहीं गया, लिया गया, लैटिन से लिया गया है। एनुलस का मतलब होता है रिंग, इडोस का मतलब होता है फॉर्म, मतलब इसे क्या कहते हैं, रिंग फॉर्म होता है या रिंग वॉर्म भी कहते हैं। और ये Phylum Annelida का जो ये मेंबर है ये segmented worms भी इसे कहते हैं। ओके, सेकंड है एनिलिड्स नंबर इस सत्रह हजार इसकी लिविंग स्पीसीज ज्ञात है और इनकी जो लेंथ है वो सिक्स मीटर की हो सकती है या ट्वेंटी फीट की हो सकती है। ओके, इनकी जो विड्थ है two point zero to sorry two point five centimetre तक हो सकती है। ओके, ये कॉन्ट्रैक्ट होते हैं और रिलैक्स होते हैं, इनकी बॉडी जो मूवमेंट होता है। Okay, the moving is free moving polychaetes जो और अर्थवॉर्म जो होते हैं ये लार्ज स्पीसीज, लार्जेस्ट स्पीसीज है इनकी। पॉलीकिट्स और अर्थवॉर्म इनकी लार्जेस्ट स्पीसीज है। लीच कॉन्टेंट लेंथ, इनकी जो लीच होती है, ओके, जो जोक होती है जीरो पॉइंट फाइव मीटर की हो सकती है। हैबिटेट देख लेते हैं। सबसे पहला अब कैरेक्टरिस्टिक का पार्ट इसका कवर करेंगे एनिलिड्स का। एनिलिड्स के कैरेक्टरिस्टिक में सबसे पहले हम लोग इसकी हैबिटेट देख लेते हैं, इसका वासस्थान कैसा रहता है। Annelids found in the world wide, ये सभी जगहों पे पाई जाती है, वर्ल्ड वाइड पाई जाती है। Habitat ocean, water, fresh water, damp soil. जो मोस्टली जो polychaete live in the oceans, जो पॉलीकिट होते हैं ये देख रहे हैं, ये ओशियंस में ज्यादातर पाए जाते हैं। Either float or burrow or wander on the bottoms, live in the tube and construct. मतलब इनका जो कलर रेंज होता है ब्राइटेंड होता है, dull and some time is lightening, कुछ कभी कभी ये लाइट भी क्रिएट करती हैं।
बॉडी सेगमेंटेशन की बात करें तो इनकी जो बॉडी होती है, क्या इसमें मेटामेरिक सेगमेंटेशन पाया जाता है जिसे सोमाइट सेगमेंट्स भी कहते हैं। सोमाइट सेगमेंट्स का या मेटामेरिक सेगमेंट किसे कहते हैं, मतलब इनकी जो बॉडी होती है सीरियल सेगमेंटेशन, आप देख सकते हैं इनमें ए, एक सेगमेंटेशन के बाद दूसरा सेगमेंटेशन देखने को मिल रहा है, मतलब एक लाइन फिर दूसरी लाइन, दूसरा सेगमेंट फिर थर्ड सेगमेंट, ऐसे मतलब linear segment series wise segmentation देखने को मिलता है। और ये जो सीरीज वाइज सेगमेंटेशन होता है रिंग लाइक ग्रुप फॉर्म करता है जिसे एनुली कहते हैं। ये ऐसे टाइप में एक सेगमेंटेशन ये, ये रिंग लाइक ग्रुप फॉर्म करता है जिसे एनुली कहते हैं। ये रहा annuli. They so the ring worms are segmented, इसलिए इसको रिंग वॉर्म या segmented worm कहते हैं। The body is elongated, इनकी बॉडी लंबी होती है। Internally the segmentation is is separated by transverse septa. इनकी जो ये आप लोगों को देख दिख रहा होगा, ये ट्रांसवर्स सेप्टा के थ्रू ये डिवाइड होते हैं। स्ट्रक्चर लाइक, ये स्ट्रक्चर कैसे बनाते हैं, जो ट्रांसवर्स सेप्टा होते हैं, गट्स, वेसल्स, नर्व्स एक्सटेंड होता है इंटायर बॉडी में। ये कभी-कभी सेप्टा जो होते हैं पूरी बॉडी में ही रिपीटेड रिपीटेडली फॉर्म होते हैं। ओके, सीरियल वाइज रिपीट रिपीटेशन इसमें पाया जाता है जिसे मेटामेरिक सेगमेंट कहते हैं। बाइलेटरल सिमेट्री इनमें पाई जाती है। इनकी बॉडी जो होती है बाइलेटरल सिमेट्री देखने को मिलती है, मतलब अगर इनकी बॉडी को चाहो तो हाफ कट कर सकते हैं इक्वल हाफ में। ओके, और overall body divided into head, body and pygidium. Pygidium किसे कहते हैं? टेल रीजन को पाइजीडियम कहते हैं। लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन इनका भी क्या होता है, ऑर्गन सिस्टम लेवल का ऑर्गेनाइजेशन पाया जाता है। ओके, जैसे कि ब्रेन हो गया, ब्रेन हो गया अलग हो गया, हार्ट हो गया इनमें पाया जाता है, एसेसरी हार्ट भी पाया जाता है, माउथ पार्ट अलग, नर्व कार्ड अलग देखने को मिलता है, डाइजेस्टिव ट्रैक्ट भी देखने को मिलता है, एनएस पार्ट देखने को मिलता है, एक्सक्रीटरी सिस्टम देखने को, ब्लड वेसल्स देखने को मिलता है। मतलब इनमें बॉडी से जो ऑर्गन सिस्टम लेवल का डिवीजन देखने को मिलता है। हर सिस्टम अपना अलग अलग फंक्शन परफॉर्म करते हैं। ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल होती है, इनकी जो जर्म लेयर होती है तीन में डिवाइडेड होती है, पहला एक्टोडर्म होता है, दूसरा एंडोडर्म होता है, तीसरा मेसोडर्म होता है। ओके, मतलब सबसे पहले आउटर लेयर एक्टोडर्म और मिडिल लेयर मेसोडर्म और इनर लेयर क्या होती है, एंडोडर्म। ये ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल तो means the cell are arrange in the triple embryonic layer, जैसे outer, ecto, inner, endo and middle is mesoderm. During this embryonic, इसे इसी को ही एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट कहते हैं। ओके, आउटर बॉडी की अगर बात करें तो इनकी आउटर बॉडी कैसे होती है, annelids commonly secrete a pink a thick protective substance called as cuticle. जो ये इसकी बॉडी होती है ये thick cuticle substance outer covering जो होती है, एक थिक क्यूटिकल कवरिंग की क्या करती है, सिक्रीट करती है, और जो जो कि इनकी बॉडी को प्रोटेक्ट करने का और मॉइस्ट रखने का काम करती है। क्यूटिकल जो होती है बनी होती है प्रोटीन और लिपिड की।
मतलब क्यूटी जो इनकी बॉडी होती है सिक्रीट करती है एक थिक प्रोटेक्टिव लेयर जिसे कहते हैं क्यूटिकल। क्यूटिकल क्या होती है, हेल्प करती है इनकी बॉडी को प्रोटेक्ट करने में और इनकी बॉडी को मॉइस्ट बनाने में, और वो बनी होती है प्रोटीन और लिपिड की। सीलोमेट्स होते हैं, आप देखे होंगे उसमें स्यूडोसीलोमेट था, इसमें सीलोमेट्स है। सीलोमेट्स एनिलिड्स से स्टार्ट हो जाता है। Annelids are coelomates, that's mean body, body cavity is present between the wall and gut wall. इनकी जो बॉडी कैविटी मतलब बॉडी कैविटी वॉल और गट वॉल के बीच में जो बॉडी कैविटी प्रेजेंट होती है उसी को क्या कहते हैं, coelomate. Which lined with mesoderms are coelomic epithelium, जो कि किससे लाइंड होती है, मीजोडर्म या इपी सीलोमिक एपिथेलियम। ये देख सकते हैं इक्टोडर्म, ये मेसेंट्रिक आप लेयर देख सकते हैं, ये मीजोडर्मल पेरिटोनियम हो गया, ये सीलोम है, ये जो खाली स्थान है ये सारे सीलोम है। ओके, ये फर्स्ट सीलोमेटिक, सीलोमेटिक एनिमल है, सीलोमेट एनिमल है। बॉडी इनमें जो सीलोम पाया जाता है वो साइजो सीलोमेट होता है। The coelom और body cavity divided into two compartment. Schizocoelom कैसे, तो इनकी बॉडी जो होती है दो कंपार्टमेंट में डिवाइड हो जाती है। Okay, by internal participation. Okay, coelom with the watery fluids, coelomic fluids, मतलब इनमें क्या होता है, जो इनमें कैविटी होती है इनमें वाटरी सीलोमिक फ्लूइड भरा होता है जो कि जो एक्ट करता है हाइड्रोलिक स्केलेटन में और जो कि हेल्प करता है लोकोमोशन में हेल्प करता है। अगर बॉडी वॉल की बात करें तो बॉडी वॉल इनकी जो होती है थिन होती है, नॉन सेलुलर क्यूटिकल्स पाए जाते हैं, अनयूजुअली मॉइस्ट होती है, एपिडर्मिस प्रेजेंट होता है and lies in the longitudinal और सर्कुलर इनमें मसल्स पाई जाती हैं। लोकोमोशन एनिलिड्स, एनिलिड्स में लोकोमोशन कैसे होता है, annelids can be move using the muscles and some joint appendages. Okay, जैसे लाइक पैरासीट एंड इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। और बाय बाय मस्कुलर एड्स में क्या है, there is two type of muscular, इनमें दो तरीके के मस्कुलर मसल्स पाई जाती हैं जो कि एक तो हेल्प करती हैं इनमें लोकोमोशन में। लॉन्गिट्यूडनल मसल्स कैसी होती हैं, सर्कुलर मसल्स इसमें मदद करती हैं लोकोमोशन में, और longitudinal muscles run in the length wise along with the body, help in the worm, uh, worm to decrease the decrease and increase the length. मतलब जो लॉन्गिट्यूडनल मसल्स होती हैं वो किसमें मदद करती हैं, इनकी बॉडी को डिक्रीज करने में और लेंथ को इंक्रीज करने में। सर्कुलर मसल्स के में मदद करती है muscles the entire body is annelids helping the worm to increase the length and ये भी सेम वही वर्क करती है जो लॉन्गिट्यूडनल करती है। और locomotion is facilitated by alternation construction, मतलब इनमें जो अल्टरनेशन ऑफ कंस्ट्रक्शन पाया जाता है, जो मतलब जैसे ऐसे पहले पूरी बॉडी को कंस्ट्रक्ट करेगा फिर फैलाएगा, ऐसे टाइप में चलता है। आपने उसको देखा होगा अर्थवर्म को कैसे वॉक करता है, मतलब कैसे इसका लोकोमोशन होता है, अब एक जगह से दूसरी जगह कैसे जाता है, पहले बॉडी को कॉन्ट्रैक्ट करेगा फिर रिलैक्स करेगा। Okay, circulation and muscles. Okay, तो सेकंड है construction of the inner longitudinal muscles of the section and worms causes increase the length of proceeding metamers. मतलब पूरे मेटामर्स को आगे बढ़ाते हुए ये आगे बढ़ता है। देख सकते हैं ये क्या करता है, इस पूरी बॉडी को कंस्ट्रक्ट कर लेगा, देन ये फिर रिलैक्स करता है। Subsequently construction of outer circular muscles causes reduction in width and accompanied by increase the length and help in worm procedure of forward, मतलब फॉरवर्डिंग में हेल्प करता है। पैरापोडिया जो होता है, पैरापोडिया कैसा होता है, in aquatic annelids like Nereis, especially unjointed appendages are present that is called as para, parapodia. इसमें पैरापोडिया देखने को मिलता है। ओके, ये रहा parapodia. They are present on the lateral side of the worms, help in swimming. ये किसमें हेल्प करता है, स्विमिंग में हेल्प करता है। बाई सीटी, सीटी किसमें हेल्प करती है, ये देखने को मिल रही है जो आ, इसमें स्पिक्यूल्स टाइप में दिख रहे होंगे। इन अर्थवर्म ब्रिस्टल लाइक, ये ब्रिस्टल लाइक दिख रहे होगा ना, bristle like structure called as setae are present, they are called located in the each segment of the body of the earthworm, prevent from the slipping slipping backward. मतलब ये क्या करती, प्रिवेंट करती है पीछे पीछे गिरने से, मतलब जैसे पीछे चलने से, बैकवर्ड जाने से, स्लिप होने से मद, आ, में मदद करती है, स्लिप ना हो। ऑर्गन ऑर्गन सिस्टम देख लेते हैं। Now we are going to discuss about, किसके बारे में हम लोग अब डिस्कस करने चल रहे हैं, इसके सिस्टम के बारे में। इसमें Digestive System पढ़ेंगे, सर्कुलेटरी सिस्टम पढ़ेंगे, नर्वस सिस्टम पढ़ेंगे, एक्सक्रीटरी सिस्टम। सबसे पहले Digestive System इसका देख लेते हैं। इनमें एलिमेंट्री कैनाल, इसमें कंप्लीट डाइजेशन पाया जाता है। कंप्लीट डाइजेशन मतलब क्या होता है, एलिमेंटल कैनाल स्ट्रेट होती है, कंप्लीट होती है। ओके, इनमें कंप्लीट टाइप का एलिमेंट्री कैनाल सिस्टम पाया जाता है। This is because of the two differences, one is the ingestion mouth and another is the egestion. मतलब जिस भी एनिमल्स में इंगेशन और इंगेशन अलग होता है, वो उसमें किस टाइप का बॉडी प्लान पाया जाता है, उनमें ट्यूब विद ना ट्यूब टाइप का बॉडी प्लान पाया जाता है। और इनका जो डाइजेशन होता है एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन देखने को मिलता है। ये बक्कल कैविटी आप लोगों को फैरिंक्स देखने को मिलते हैं। इसोफेगस गीजा, इसमें डाइजेशन किसके द्वारा गिजार्ड पाया जाता है और क्रॉप पाया जाता है। इसको ध्यान से देखिएगा, इसीलिए क्रॉप और गिजार्ड पाया जाता है। गिजार्ड हेल्प करता है फूड को मैस्टिकेशन में। क्रॉप माउथ पाया जाता है।
Circulation in annelids, annelids में सर्कुलेटरी सिस्टम कैसा होता है? एनिलिड्स हैव क्लोज टाइप का सर्कुलेशन सिस्टम इसमें पाया जाता है, मतलब वेसल्स वगैरह पाई जाती हैं, which help in the transport of the blood through the enclosed space such as blood vessels. Okay, due to the presence of erythrocurin in plasma, इनकी क्योंकि इनके प्लाज्मा में एरिथ्रोक्यूरिन प्रेजेंट होता है, इसलिए इनका ब्लड का कलर कैसा होता है? रेड कलर का होता है। नर्वस सिस्टम देख लेते हैं, नर्वस सिस्टम कैसा होता है एनिलिड्स का। नर्वस सिस्टम की अगर बात करें, nervous system of annelids made up of ganglia. Ganglia कह सकते हैं या कह सकते हैं सर्कमफेरेंजियल नर्व्स रिंग एक बनी होती है इनमें, और गैंग्लिया गैंग्लियोनेटेड नर्व कार्ड इसमें प्रेजेंट होता है। ओके, इसमें जो गैंग्लिया होता है पेयर्ड में होता है, कनेक्टेड होता है, डबल नर्व्स कार्ड प्रेजेंट होते हैं। Ventral side of the body means lateral side में नर्व्स कार्ड प्रेजेंट होती है। देख सकते हैं ये ब्रेन इसका है, ये आप इसका ब्लड वेसल्स ये रही इसकी, ये इसका नर्व्स कार्ड हो गया, ये इसकी नर्व्स कार्ड हो गई। ओके, एक्सक्रीटरी सिस्टम इसका कैसा होता है, एक्सक्रीशन कैसा देखने के, specially specialized organ composed of the coiled tubular structure known as nephridia. इसमें जो एक्सक्रीटरी ऑर्गन होता है वो नेफ्रीडिया होता है। नेफ्रीडिया कंसिस्ट ऑफ नेफ्रोस्टोम। जो नेफ्रीडिया होता है, ये नेफ्रीडिया जो होता है ये किससे कनेक्टेड होता है? नेफ्रोस्टोम से। It is ciliated funnel like, ये फनल शेप्ड होता है, hangs normally in the coelom which, ये सीलोम है ना, एक कट्स दिखाया गया है, दूसरा कट्स, यही सीलोम में हैंग करता रहता है, lead to the nephridial duct, जो कहाँ पे लेकर जाता है? नेफ्रीडियल डक्ट तक। There is add to the osmoregulation, ये किसमें और किसमें ऑस्मोरेगुलेशन में भी मदद करता है और एक्सक्रीशन में भी मदद करता है, जो कि वेस्ट प्रोडक्ट को बॉडी से रिमूव करने में हेल्प करता है। अगर हम mode of reproduction and development की बात करें तो इनमें जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पाया जाता है, मतलब सेक्सुअल नेचर कैसा होता है, मोनोसियस और डायोसियस दोनों तरीके का देखने को मिलता है। अगर मोनोसियस की बात करें, it is condition where there is a presence of both sexes in same organism, मतलब दोनों दो मेल एंड फीमेल एक ही ऑर्गेनिज्म में पाए जाते हैं। एग्जाम्पल है लीच और अर्थवॉर्म, जोक और अर्थवॉर्म में इसमें केचुए में पाया जाता है मोनोसियस टाइप का। और डायोसियस टाइप का मतलब हर्माफ्रोडाइट इसे कहते हैं, मोनोसियस मतलब हर्माफ्रोडाइट। डायोसियस मतलब यूनिसेक्सुअल होता है। It is condition where the there is a presence of sexes separate organism from the Nereis. Nereis इसका एग्जांपल है, बेस्ट एग्जांपल है। मोड ऑफ अगर रिप्रोडक्शन की बात करें, they exist sexual reproduction mediated by fusion of gametes. Even though the earthworm or hermaphrodite are both sexes, there is rarely self fertilization इनमें देखने को मिलता है। There due to present of synandrous uh, maturation of male and female uh, sex organ, क्योंकि इनमें मेल और फीमेल सिनेंड्रमस एक के बाद एक uh, मतलब पहले मेल या तो डेवलप करेगा या तो फीमेल डेवलप करेगा ये, ओके। इसी इसीलिए इसमें hermaphrodite for the earthworms are प्रो प्रोटेंड्रस प्रोटेंड्रस मतलब male reproductive organ is mature earlier than the female reproductive organ. Okay, protandrous मतलब होता है जो मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है वो पहले मैच्योर हो जाता है फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन से पहले। ये किसमें देखने को मिलता है, किस टाइप का? सिंक्रोनस मैच्योरेशन अर्थवॉर्म को, नॉन सिंक्रोनस सॉरी। और जिनमें मेल जल्दी डेवलप कर जाता है उसे प्रोटेंड्रस कहते हैं। Fertilization of gamete take place inside the parental body. Okay, parental body मतलब फीमेल बॉडी में जो एग्स होता है डेवलप करता है, और इंटरनल फर्टिलाइजेशन इनमें देखने को मिलता है। मोड ऑफ डेवलपमेंट की अगर बात करें तो इनमें इनडायरेक्ट और डायरेक्ट दोनों तरीके का पाया जाता है। इनडायरेक्ट जो देखने को मिलता है वो, वो देखने को मिलता है अर्थवॉर्म वगैरह में देखने को मिलता है, और डायरेक्ट जो देखने को मिलता है, सॉरी इनडायरेक्ट डायरेक्ट जो देखने को मिलता है वो अर्थवॉर्म में देखने को मिलता है, और इनडायरेक्ट नेरिस में, क्योंकि नेरिस में इनडायरेक्ट टाइप का डेवलपमेंट पाया जाता है और फ्री लिविंग ट्रोकोफोर लार्वा पाया जाता है। तो ये हमारा जो कैरेक्टरिस्टिक ऑफ एनिलिड्स ये कंप्लीट होता है। कल हम लोग इसके क्लासिफिकेशन पार्ट को और एग्जाम्पल के पार्ट को कवर करेंगे। तब तक के लिए bye bye, thank you for watching. मेरी वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। और तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट, सत श्री अकाल। कल मिलते हैं इसकी क्लासिफिकेशन के साथ। Bye bye.